दोस्तों, हम चर्चा करेंगे कि सी और एस नाम वाले जातकों की जोड़ी कैसी होती है, इनका वैवाहिक जीवन कैसा होता है। तो मित्रों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे मेरा एक छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो साथ ही साथ घंटे के बटन को दबाएँ ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सी और एस नाम वाले जातक एक दूसरे के गुणों की सराहना बहुत ही ज़्यादा करते हैं और एक दूसरे की बातों का बहुत ही ज़्यादा सम्मान करते हैं। वह दोनों जातक अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा बदलाव लाना पसंद करते हैं। वह दोनों जातक पर्यटक स्थलों पर घूमना भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। वह दोनों जातक दिमाग से बहुत ही तेज तर्रार पाए जाते हैं और यह हमेशा सार्थक बहस में ही शामिल होते हैं, वरना किसी फालतू और फिजूल की बातों में खड़ा होकर के अपना समय गंवाना बिल्कुल ही पसंद नहीं करते, क्योंकि यह अपने जीवन को बहुत ही मूल्यवान समझते हैं और इस मूल्यवान जीवन को बहुत ही ऊंचाइयों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, सी और एस नाम वाले जातक अपने कार्यों में एक दूसरे का बहुत ही ज़्यादा सहारा बनते हैं। दोस्तों, यह दोनों जातक दोस्ती और वैवाहिक जीवन के लिए बहुत ही परफेक्ट रहेंगे और यह दोनों जातक एक दूसरे का बहुत ही ज़्यादा साथ भी देंगे। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार बताया गया है कि सी और एस नाम की जोड़ी बहुत ही मूल्यवान जोड़ी होती है। इस जोड़ी का संयोग बहुत ही कम बनता है और यह जोड़ी जिस भी व्यक्ति के नाम से बनता है उनका चार चांद लग जाता है। सी और एस नाम वाले जातक कभी भी एक दूसरे को गिरने नहीं देते, न ही किसी प्रकार की परेशानियों का सामना करने देते हैं और ना कोई परेशानी आने देते हैं। दोस्तों, इन दोनों जातकों के बीच में अनुकूलता की भी कभी कमी नहीं होती और यही कारण है कि यह दोनों जातक एक दूसरे से काफ़ी लगाव रखते हैं और एक दूसरे में खोए रहना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों, यदि हम सी और एस नाम वाले जातकों के वैवाहिक जीवन के बारे में बात करें तो इनका वैवाहिक जीवन समान से भी बहुत ऊपर चलने वाला है, अर्थात इन दोनों की जोड़ी बहुत ही बेस्ट जोड़ी रहने वाली है। दोस्तों, कुल मिला जुला करके यह एक बेस्ट जोड़ी होगी और दोनों जातकों का वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा चलेगा। तो दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपना राय भेजना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।